ये देखिए दोस्तों, मेरे घर के लोगों का आम खाना, ये लोग तब तक खाते रहेंगे, तब तक खाते रहेंगे जब तक कि इनका पेट नहीं भर जाता। और ये देखिए बिल्कुल डलिया पास में रख ली है इन लोगों ने। और अगर मैं अगर किलो के हिसाब से काउंटिंग करूँ तो ये कम से कम दस, बारह, पंद्रह किलो आम होंगे। और ये लोग बिल्कुल ऐसे बैठ गए हैं, ऐसे बैठ गए हैं कि बस इन्हें ये आम ख़त्म ही करना है आज। बिल्कुल युद्ध स्तर पर खाए जाते हैं हमेशा आम। और हमारे यहाँ तीन महीने बस यही सीज़न होता है, रोज़ आम, रोज़ आम, रोज़ आम। फिर मेरी दादी शाम को पीछे पड़ती, दूध पी लो, सौंफ खा लो, <laughs> नहीं तो पचेंगे नहीं। लेकिन हमारी बचपन की आदत है कि शायद दो, पाँच, आठ, दस किलो आम तो शायद हम लोग पचा ही लेते हैं। और ये देखो, ये देखो कितना मस्त तरीके से यहाँ पर आम खाए जा रहे हैं।
नहीं है नरम है।
और बच्चों को तो जो है वो चड्डी बनियान पहन के बिठा दिया जाता था कि आप आराम से बस खाइए, कपड़े गंदे होंगे। और इसलिए आज हमारे वेद भैया ने तो ऑलरेडी जो है वो पीले ही कपड़े पहने कि कितने गंदे होंगे, मैं आज आम ही खा लेता हूँ इससे। और मेरी दादी भी बैठ गई हैं।
आम भी तो पीले ही होते
आम भी, भी तो पीले ही होते हैं, सही बात है।
अगर दाग लगे तो वो
और क्या दाग अच्छा है ना, है ना। ये देखिए मेरी मम्मी, मेरी दादी, मेरी बहन। मेरी बहन जो है ना बोल सबको रही है, इसको बुला लेते हैं, उसको बुला लेते हैं, सेल्सी को बुला लेते हैं, बिनी को बुला लेते हैं आम खाने के लिए। लेकिन आज सुबह से जो है हमारे घर में लाइट नहीं है तो हमारा फ़ोन काम नहीं कर रहा है, तो बुला किसी को नहीं रही है और लगी है बस खाने के लिए और बत्ती देने में।
टेस्ट वो तो
और दादी और हमने ये पता है बचपन से इसी तरह से आम खाए, जब तक पेट ना भर जाए तब तक खाइए आप आम। और मैं नहीं खा पा रही हूँ क्योंकि मेरी थोड़ी सी तबीयत ख़राब है और ज़्यादा ख़राब हो जाएगी।
वो भी इसलिए है क्योंकि आपने ज़्यादा आम खा लिए हैं।
वो भी इसलिए है कि मैंने ज़्यादा आम खा लिए हैं। <laughs> और ये देखिए, ये थोड़े से कम पके आम हैं, थोड़े से जो कल तक पूरी तरह से अपने शबाब पर होंगे। फ़िलहाल तो ये डलिया देखिए, बस थोड़े ही टाइम की और है बेचारी, थोड़ी देर में ये लोग बस गुठलियों का अंबार लगाने वाले हैं। <laughs> और मेरी दादी हंस रही है।
नरम कर दिया करो नरम नहीं करना आता।
हम्म, आज शाम को किसी को भी खाना नहीं मिलेगा और जो खाना मांगेगा उसकी बहुत पिटाई की जाएगी, पिटाई की जाएगी उसकी बहुत।
आम की बिगड़ी जाएगी फिर से।
और देखो इस तरह से बस लगे हैं सब लोग आम के चटकारे लगाने। और मेरा भी बहुत मन कर रहा है, लेकिन मैं अभी नहीं खा रही हूँ, मैं खाऊंगी। लेकिन मैंने अपने आम को जो है पहले ही उठा के रख दिया। पहले जब हम छोटे थे ना, जब हमको गिन गिन के आम मिलते थे, पंद्रह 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 आम, बीस बीस आम, तीस तीस आम, और फिर उस पर भी हम लड़ते थे, उसको ज़्यादा पीला दे दिया, उसको एक बड़ा दे दिया, उसको एक छोटा दे दिया। और फिर मेरी दादी इकट्ठे पचास पचास आम रख देती थी हम लोग के आगे, लो अब खा, पूरे खा, यहीं बैठ के खा। <laughs> तो वो बहुत मुश्किल मुश्किल वाला काम होता था। और अभी भी देखो आप, पक्का पक्का देखना, आज तो देखना इन लोगों को मेरी नज़र लगेगी क्योंकि मैं नहीं खा पा रही हूँ। और ये लोग मस्त एंजॉय कर रहे हैं आम को। और ये जो कार्टून है ना वो पैक होने वाला है, पक्का ये सप्लाई होने वाला है कहीं ना कहीं, इसलिए ये कार्टून पैक हो रहा है। और ऐसे जो है वो आम मेरे पापा जी जो है वो पाल लगाते रहते हैं, हर आठ दिन में एक पाल खुलता रहता है और हर वक्त इसी तरह से आम का जो है
आम पार्टी।
आम पार्टी चलती रहती है,
जो कुछ
आम साए।
है ना।
उतरे उतरे खा लो छील के।
कभी-कभी लगता है वी आर सो लकी ना कि हमको इतनी सारी नेमतें मिली हैं और हमारे घर पे दादाजी ने और पापा ने जो मेहनत की है वो मेहनत आज हमारे सामने है। हम कहते हैं ना कि वृक्षारोपण कीजिए, वृक्षारोपण कीजिए, तो ये फ़ायदा होता है। देखिए पापा, ये ये वाला आम किसने लगाया था, ये मोटा वाला, ये वाला?
जी। जी हमारे दादा दा, पिताजी ने यानी तुम्हारे दादाजी ने।
अच्छा, आपको याद है अच्छे से, उनने ही लगाया ना ये वाला?
हम्म, हमारे हाँ हाँ मुझे मालूम है।
और ये सफ़ेद है?
हमारे हमारे सामने लगाया हुआ पौधा था जिसके आज अपन आम खा रहे हैं।
हाँ।
और ऐसे बगीचे में एक नहीं अनेक पौधे हैं जो कि मैंने अपने हाथ से लगाए थे और आज उनका अपन सब लोग आम खा रहे हैं। आज नहीं कई वर्षों से आम खा रहे हैं। हमको तीस तीस चालीस चालीस साल पहले हमने ये पौधे लगाए थे अपने हाथ से।
हम्म, हम्म।
आज वो वृक्ष का रूप ले लिया है उनने और वो आज हमको फल दे रहे हैं और इसी तरह से सब पूरे परिवार वाले उसका लुत्फ़ उठा रहे हैं।
बुल्ला भैया पाले हैं और।
एक नहीं कम से कम ऐसे मैंने सैकड़ों पौधे लगाए थे अपने हाथ से जो आज वृक्ष का रूप ले लिया और वो हमको पूरे परिवार को अपनी छाया भी दे रहे हैं और फल भी दे रहे हैं जिसका उपयोग हम आज कर रहे हैं सब मिलके।
मेरे पापा को ना इतना शौक़ है ना कि जाम की कोई भी बगीचे आए तो वो मतलब वो खाली खाली हाथ और खाली पेट घर ना जाए। आप जाम के मौसम में आइए, अमरूद के मौसम में आइए, आपको इतने सारे अमरूद मिलेंगे, भर भर टोकरी अमरूद मिलेंगे। आप पपीते के सीज़न में क्या, हाँ, सीताफल जो है वो इस बच्चे ने लगाए हैं और आने वाले टाइम में या कहना चाहिए कि इस दिवाली के सीज़न पे बहुत सारे सीताफल आने वाले हैं जो कि वेद ने लगाए।
एक बात तो मेरा फेवरेट भूल ही गई सीताफल।
वेद, तुमने कितने पेड़ लगाए सीताफल के? बताओ।
दस।
दस?
हाँ।
अरे वाह। और गन्ने लगे हुए हैं, पपीते लगे हुए हैं बगीचे में, अमरूद लगे हुए हैं, आम लगे हुए हैं, जामुन है, बेर है और गन्ने हैं। मतलब आप किसी भी सीज़न में आइए आपको चने मिलेंगे, जो बालियाँ मिलेंगी, क्यों किसी भी सीज़न में आइए आपको ऐसा नहीं लगेगा कि कि अरे यार क्या करें अब बगीचे में आके, कुछ नहीं तो खूब झूले झूलिए आप, मचान पे बैठिए, मचान पे जाके उस प्राकृतिक सौंदर्य का आनंद लीजिए। बहुत ही खूबसूरत सा पल होता है वो।
ये देखो ज़रा, इतने आम खा ये लोग सारे जाएंगी, लेकिन छांट छांट के पहले पीले पीले खाएंगी, उसके बाद एक भी हरा नहीं छोड़ेंगी आखिरी तक ये लोग सारे खा जाएंगी और डकार भी नहीं लेंगी ये लोग। ये देखो दादी अच्छा पीला पीला देती जा रही हैं कि मतलब सबरी की तरह चक चक के कि ये मीठा है, ये तू खा ले बेटा। <laughs> कि बेटा ये मीठा है, ये खा ले, ये बाद में छोड़ना इन्हें कुछ नहीं है, लेकिन छांट छांट के सारे खाना है।
ऐसे भी खाते ना कुछ हम।
हम्म।
ये वही नहीं इकट्ठे करके दाल कर दे दवाई दे करना
हम्म, आज सुबह से हमारे घर में लाइट नहीं है तो हम बहुत परेशान हो रहे हैं। इन्वर्टर भी जो है वो डाउन हो चुका है।
मिक्स करके दिए।
और क्या देखो कितनी बातें में लगी हुई हैं और धीरे धीरे करके सारे आम चट कर जाएंगी।
एक ही छांटे सब पूरे हलवा दिए थे।
तो दोस्तों अगर आपको भी हमारे घर के आम, जामुन, बेर, अमरूद, पपीते, गन्ने और बहुत सारी चीज़ों का अगर लुत्फ़ उठाना है तो प्लीज़ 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 आप मेरे गांव ज़रूर आइएगा और इस तरह से आप हमारे साथ आम पार्टी कीजिएगा।
वो मेरा दिन सड़ जाएंगे। आज तो आगो नहीं
तो बने रहिएगा हमारे साथ, स्टे विद अस। जय हिंद, जय भारत।